Hello everyone guys, so इस वीडियो में जैसे हम एक प्रोग्राम देखने वाले हैं और प्रोग्राम क्या basically program to input an integer and display its first three multiples. यानी कि सिंपल सा प्रोग्राम है कि हमें क्या करना है, एक इंटीजर इनपुट करना है, यानी कि हमें सिंपल इंटीजर की वैल्यू में इनिशियलाइज करानी है, ठीक है। और हम पता है कैसे कराते हैं, सीन के थ्रू कराते हैं, ठीक है। और हमें क्या करना है, इसके फर्स्ट थ्री Multiples, जैसे एग्जांपल अगर मैं बोलूँ फाइव है तो फाइव के फर्स्ट थ्री Multiples क्या होंगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यानी कि फाइव टेन एंड फिफ्टीन, ये फर्स्ट थ्री Multiples हो गए। तो सिंपल हमें क्या करना है, एक इंटीजर इनपुट कराना है और उसके फर्स्ट थ्री Multiples को हमें डिस्प्ले करना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इंट मेन, मैं क्या मेन फंक्शन बना लेता हूँ, ठीक है। फिर मैंने ब्रेसेस लगाए, देन अब मैं क्या करता हूँ, इंट, ठीक है, मैं करता हूँ मुझे इंटीजर इनपुट कराना ना, तो चलो मैं इंटीजर का नाम रख देता हूँ ए, ठीक है। मैंने क्या कर दिया, ए नाम का इंटीजर लिया, ठीक है। अब लिखता हूँ C out slash N enter an integer, ठीक है। मतलब मतलब मैं एक मैसेज डाल दिया कि एंटर इंटीजर, यानी कि हमें एक इंटीजर एंटर करना है, ठीक है। अब मैं करता हूँ सीन, और हमारा इंटीजर हमने क्या लिया, ए, ठीक है, यानी कि मैं वैल्यू सिंपल यूजर से मांग रहा हूँ, ठीक है। इंटीजर ले लिया। अब देखो दो तरीके हैं, या तो आप क्या कर सकते थे, हम क्या कर सकते थे, तीनों Multiples के लिए हम क्या करते, तीनों Multiples के लिए हम अलग अलग तीन वेरिएबल लेते और उसके लिए हम क्या करते, जैसे सपोज करो मैंने तीन वेरिएबल होता है बी सी डी, ठीक है, और बी is equal to मैं क्या करता ए इंटू वन, यानी कि अगर ए कोई इंटीजर है, इसको मैं इंटू वन करूँगा तो वो फर्स्ट क्या हो गया, मल्टीपल हो गया। सी सपोज करो मैं करता C is equal to A into two, यानी कि सी हो जाता हमारा सेकंड मल्टीपल, और सिमिलरली जो मेरा डी होता वो क्या होता, ए इंटू थ्री, ठीक है। फिर मैं करता बी सी डी को प्रिंट करा देता अलग, मतलब ये हो गया तीन वेरिएबल लेने वाला कंसेप्ट, ठीक है, अलग से। अब मैं क्या करता हूँ, मैंने तीन वेरिएबल लेने ही नहीं, मैं क्या करता हूँ सिंपल अपनी जो सी आउट स्टेटमेंट है, यानी कि जिसे मुझे डिस्प्ले करना है, उसी में मैं ऑपरेशन परफॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, simple C out slash N, मैं बोलूँगा first three Multiples are slash N and ये डबल कोट्स, ओके। देन हमारे फर्स्ट मल्टीपल जो होगा हमारा वो क्या होगा, बेसिकली ए इंटू वन होगा ना। अगर मैं ए कोई वैल्यू लूँगा, ठीक है, ए इंटीजर है, अब मैं इंटू वन करूँगा तो मेरा फर्स्ट मल्टीपल होगा, तो मैं कर देता हूँ सिंपल ए इंटू वन कर दिया, ये मेरा फर्स्ट इंटीजर प्रिंट हो जाएगा, ठीक है, सॉरी फर्स्ट मल्टीपल प्रिंट हो जाएगा। देन मैं करता हूँ फिर ऑपरेटर, कास्केडिंग ऑपरेटर, फिर मैं करता हूँ स्लैश एन देता हूँ क्योंकि मुझे नेक्स्ट लाइन में प्रिंट करना है।
अब मैं सेकंड मल्टीपल के लिए क्या करूँगा, सिंपल ए इंटू टू कर दूंगा, A into two, then again slash N, then A into three हमारे थर्ड मल्टीपल के लिए, ठीक है, देन हमारा सेमी कॉलन। हमारा हो गया पूरा प्रोग्राम कंप्लीट हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, simple return zero, then simple braces बंद। अब इसको रन करके देखते हैं। अब देखो मैंने रन करा, अब मुझसे पूछ रहा है एंटर एन इंटीजर, यानी कि आप इंटीजर एंटर करो। सपोज करो मैंने डाला सेवन, क्या डाला सेवन। अब मैं एंटर दबाऊंगा तो हमारे पास मैसेज क्या आना चाहिए, जो हमारी सेकंड सी आउट स्टेटमेंट थी वो क्या थी, the first three multiples are, ठीक है, ये स्टेटमेंट आनी चाहिए और उसके बाद जो हमारे तीन Multiples होंगे वो आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं एंटर करता हूँ तो देखो आगे first three multiples are seven, fourteen and twenty one, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि हम सेवन के फर्स्ट थ्री Multiples देखें तो क्या होगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन एंड सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है। तो आपने ये आपको प्रोग्राम समझ आ गया होगा। और इसमें थोड़ा मतलब अगर इसके टाइप के कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं तो वो यही आ सकता है सिंपल कि आपको इंटीजर बोलेगा, कभी आपको बोलेगा कि आपको फर्स्ट फाइव Multiples वो करने हैं, आपको फर्स्ट टेन करने हैं, आपको टेबल प्रिंट कराने हैं यहाँ से यहाँ तक, तो वो सब सिमिलर टाइप के क्वेश्चन है, कंसेप्ट आपका यही लगेगा, ठीक है। सो I hope आपको ये वाला प्रोग्राम समझ आ गया होगा।